Hello friends, आज हम लेकर के आए हैं एक युग कंपनी का एलसीडी टीवी जिसका मॉडल नंबर है एल सी डी बाईस भी सतासी। ये dead कंडीशन में है और इसका सारे वोल्टेज ओके हैं। सभी voltage 1.8, 1.2, 3.3 volt सभी ओके है और ये स्टैंड बाई से रिलीज नहीं हो रहा है। एक बार चलता है ऑन, टीवी ऑन होता है, स्क्रीन पर एक बार लाइट आता है, उसके बाद फिर चला जाता है, फिर दोबारा स्टैंड बाई में चला जाता है, ये रिलीज नहीं हो पाता है। तो देखिए इसमें लाइन दिए और देखिए अब ये लाइट इंडिकेटर चला, लाइट आया और फिर से इसका लाइट चला गया। अब ये दोबारा नहीं आएगा, रेड इंडिकेटर जल रहा है क्योंकि। तो इस बोर्ड में मैंने क्या किया है सो हम आप लोग हम बताएंगे। वोल्टेज चेक करके दिखला देते हैं आप लोगों को। यहाँ पर ये 12 से 5 रेगुलेटर लगा है, 5 वोल्ट, और ये 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर है। और यहाँ पर देखिए 1.2 का रेगुलेटर है, तो ये भी वोल्टेज ठीक ही है। तो इसमें भी सब वोल्टेज ठीक ही था। इससे पहले जो रेगुलेटर मैंने यहाँ पर रिमूव किया है वो रेगुलेटर लगा हुआ था, तब भी सारे वोल्टेज सही था। देखिए ये रेगुलेटर है, इसको मैंने रिमूव किया है, तो वहाँ पर भी 1.2 सही था। तो कभी-कभी ऐसा होता है फ्रेंड्स कि रेगुलेटर का वोल्टेज तो सही देगा, लेकिन एम्पियर कम हो जाने की वजह से स्टैंड बाई से रिलीज नहीं हो पाता है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, इसमें बक कन्वर्टर का यूज़ किया। बक कन्वर्टर यहाँ पर देखिए ये लगा दिए हैं, 12 वोल्ट दे दिए और 1.2 वोल्ट यहाँ पर दे दिए। तो इसके बाद देखिए अभी हम टीवी में लाइन देंगे तब अब पता चलेगा। लाइन चलिए दे दिए। अब देखिए कि अब ये टीवी ऑन होता है क्या। देखिए इंडिकेटर भी बंद है अभी क्योंकि स्टैंड बाय रिलीज हो चुका है और नो सिग्नल भी आ गया। तो यही प्रॉब्लम था कि कभी-कभी हमेशा सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम नहीं होता है, तो इस चीज़ को बारीकी से जांचें, चेक करें। देखिए जो कंपनी अब सिग्नल भी जोड़ दी है डीटीएच का, पिक्चर भी चल गया। So thank you friends.